नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आज आपको एक पेरेंट्स के स्टेटमेंट पढ़ के सुना रहा हूँ। ये एक पेरेंट्स के स्टेटमेंट है कि 11 दिसंबर 2002 को एक 12 साल की लड़की थी, उनके पेरेंट्स की बच्ची थी, छोटी सी प्यारी सी बच्ची, सब अर्बन फिलाडेल्फिया से, और उसको कुछ मेनिंगोकोकल इन्फेक्शन हुआ था ब्रेन के अंदर अननोन, और उसकी वजह से कुछ ही घंटों के अंदर death occurred within hours after the initial manifestations of the illness, कुछ ही घंटों में उस बच्चे की मौत हो गई। बाद में उन पेरेंट्स को पता चला कि उनकी बच्चे की मौत बचाई जा सकती थी, उनके बच्चे की ज़िंदगी बचाई जा सकती थी अगर उनको समय रहते एक टीका लग जाता। इसलिए उन्होंने पूछा, और ये काफ़ी हाईलाइट भी हुआ था केस, कि why didn't we know about this vaccine. इस लाइन को मैं एक बार आपके सामने फिर से पढ़ के बोल रहा हूँ, why didn't we know about this vaccine. Know your vaccine. जी हाँ, इसलिए आज का वीडियो समर्पित है मेरे सभी पेरेंट्स के लिए कि आप अपने बच्चों को जो भी टीके लगाए जाते हैं उनके बारे में अच्छे से जानें, उनके बारे में जानकारी एकत्रित करें, क्योंकि यह बहुत ज़रूरी है। कौन कौन सा टीका कब आपके बच्चे की ज़िंदगी बचा सकता है आपको पता नहीं होता, ठीक है। तो इसलिए ये जानना बहुत ही आवश्यक है, हर पेरेंट्स को जानना ज़रूरी है। वैक्सीनेशन के बारे में ऑलरेडी हमारे चैनल के ऊपर मैंने काफ़ी वैक्सीन्स के बारे में डिटेल में कई वीडियो बनाई हैं, और आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण वैक्सीन के बारे में हम लोग चर्चा कर रहे हैं, और वो है Meningococcal vaccine इसी सीरीज़ के अंदर। तो आज के वीडियो में हम लोग इस Meningococcal vaccine के बारे में चर्चा करेंगे। हालांकि ये वैक्सीन रूटीन में रिकमेंडेड नहीं है बच्चों को इंडिया के अंदर, लेकिन स्टिल ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सिग्निफिकेंट है, इसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग इस वैक्सीन के बारे में चर्चा करेंगे। वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। सबसे पहले तो Meningococcal vaccine से जानने से पहले हम लोग जानते हैं कि ये टीका जो है मेनिंगोकोकल नाम की एक बीमारी है, इन्वेजिव मेनिंगोकोकल डिजीज़, इससे बचाने के लिए लगाया जाता है। तो आखिर ये इन्वेजिव मेनिंगोकोकल डिजीज़ है, ये क्या होती है? ये देखिए, ये एक निसेरिया, एक तरह का बैक्टीरिया होता है, निसेरिया मेनिंजाइटिस। ये एक तरह का बैक्टीरिया है, इस तरह के आप देख रहे हैं इसके अंदर ये वाला, तो ये एक बैक्टीरिया इसके द्वारा है फैलती है बीमारी, ये ड्रॉपलेट्स इन्फेक्शन के थ्रू फैलती है।
और कई तरह के बॉडी के अंदर ये सिंड्रोम कर सकती है, कई तरह के स्पेक्ट्रम, क्लिनिकल स्पेक्ट्रम कर सकती है, जिसके अंदर सबसे मेन है मेनिंजाइटिस। इन्वेजिव मेनिंगोकोकल डिजीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ। तो सबसे इंपॉर्टेंट तो है मेनिंजाइटिस यानी कि ब्रेन फीवर। ब्रेन फीवर के अंदर क्या होता है कि जो अपने ब्रेन होता है उसकी जो मेम्ब्रेन्स होती है उसके अंदर इन्फेक्शन हो जाता है, उसमें सूजन आ जाती है एक तरीके से। तो ये बहुत ही खतरनाक बीमारी होती है, कई कारणों से होती है और मेनिंगोकोकल जो बैक्टीरिया है उनमें से एक है, ठीक है। इसके अलावा भी मेनिंगोकोकल जो इन्फेक्शन है बॉडी के अंदर आपके इन्फेक्शन कर सकता है, निमोनिया कर सकता है, हार्ट में इन्फेक्शन कर सकता है, हार्ट की झिल्ली में कर सकता है, जोड़ों के अंदर कर सकता है और आंखों के अंदर कर सकता है। ये कई सारे स्पेक्ट्रम कर सकता है। और ये इतना खतरनाक इन्फेक्शन है, इसका ये शुरू होता है एक साधारण फ्लू के टाइप के सिम्टम्स होते हैं शुरुआत में और बहुत ही मुश्किल होता है पहचानना, लेकिन इतना तेज़ी से ग्रोथ करता है, इतना तेज़ी से इसकी जो सिम्टम्स है स्प्रेड होते हैं कि कुछ ही घंटों के अंदर बच्चे को बच्चे को एडमिट कराने की ज़रूरत पड़ जाती है। और अगर प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं मिला, और कई बार तो प्रॉपर ट्रीटमेंट मिलने के बाद भी कुछ घंटों के अंदर बच्चे की मौत हो जाती है। तो इसलिए इस बीमारी के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। <coughs> इसीलिए इस बीमारी को बहुत ही डेडली डिजीज़ कहा जाता है। It is one of the deadliest disease. और इसका ये डेडलीस्ट डिजीज़ क्यों है, कुछ तो मैंने आपको बताया कि इसकी जो केस फर्टिलिटी रेट है वो फाइव टू फिफ्टीन परसेंट है, मतलब पंद्रह परसेंट बच्चे जो भी इन्फेक्शन होता है invasive meningococcal disease despite proper adequate medical facilities are available, उसके बावजूद भी पंद्रह प्रतिशत बच्चे खत्म हो जाते हैं। और जो बाकी बच्चे बचते हैं उनमें भी लॉन्ग टर्म परमानेंट डिसेबिलिटी की संभावना बढ़ जाती है बीस परसेंट बच्चों में। और क्या क्या हो सकती है, डेफनेस हो सकती है, मेंटल रिटार्डेशन हो सकता है या क्रेनियल नर्व पैल्सीज हो सकती है। तो इस चीज़ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितनी खतरनाक डिजीज़ है। और भी कई कारण हैं इसके फर्टिलिटी के। दूसरा, ये मेनली बच्चों को अफेक्ट करती है, ये इसकी बहुत ही खास बात है। ये बीमारी हमारे प्यारे प्यारे छोटे छोटे मासूम बच्चों को ज़्यादा इफेक्ट करती है। जितना छोटा बच्चा होता है उसके लिए उतनी ज़्यादा खतरनाक होती है। ये आप देख रहे हैं बच्चों की इस बीमारी में इस तरह से शुरुआत में लक्षण होते हैं, पूरी बॉडी के अंदर ही चकत्ते से बनने लग जाते हैं और धीरे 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 अंदर पूरे बॉडी के अंदर फैल जाते हैं, फिर सारे बॉडी ऑर्गन को इन्वॉल्व कर लेते हैं, सारे ऑर्गन्स काम करना बंद कर देते हैं और फिर हाँ ये देखिए आप एक और एग्जांपल है, ये भी एक सोशल मीडिया से लिया हुआ है पिक्चर और बहुत ही ख़तरनाक है और देखना शायद कुछ पेरेंट्स इसको देखना भी देखना अवॉइड करें। ये प्यारी सी बच्ची देखिए, नॉर्मल बच्ची है और इस बच्ची को फिर बीमारी हो गई थी और उसके बाद इसकी हालत देखिए, इस बीमारी ने इसकी क्या हालत कर दी थी, मतलब बहुत ही दर्दनाक मौत होती है जो भी इस बीमारी से सफ़र करता है और बहुत ही तेज़ी से। तीन से बारह महीनों के बच्चे के अंदर, ये देखिए तीन से बारह महीने के बच्चे के अंदर ये बीमारी सबसे ज़्यादा होती है।
इसके अलावा शॉर्ट इंक्यूबेशन पीरियड, जैसा कि मैंने बताया कि रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स के द्वारा फैलती है, अपनी जो है थूक से या अपन जो सांस लेते हैं, जो ब्रेथ आउट करते हैं एयर, उसके थ्रू इसकी इन्फेक्शन, इसके बैक्टीरिया स्प्रेड होते हैं और बहुत तेज़ी से होते हैं। जैसे मैंने बताया ना कि इसको इन्फेक्शन होने के बाद तो कुछ घंटों के अंदर उसको भर्ती कराने की ज़रूरत पड़ जाती है और कुछ घंटों के अंदर प्रॉपर ट्रीटमेंट मिला तो डेथ हो जाती है। बहुत ही फास्ट प्रोग्रेशन करता है और कोई डायग्नोस्टिक इसके लिए प्रॉपर तरीके से अवेलेबल है ही नहीं, क्योंकि इतना मुश्किल होता है इसको डायग्नोस करना। नो वन, मतलब अंदाज़ा नहीं होता कि ये बीमारी भी हो सकती है क्या, और इसके प्रॉपर इसके लिए जो भी फैसिलिटीज़ है वो हर कहीं अवेलेबल भी नहीं है, तो इसलिए इसकी फैटिलिटी और ज़्यादा बढ़ जाती है। इस बीमारी के लगभग थर्टीन सीरोटाइप्स होते हैं, सीरो ग्रुप्स। सीरो ग्रुप्स का मतलब ये होता है कि जैसे कि आपने अभी कोविड आया था, कोविड इन्फेक्शन के अंदर भी अलग अलग स्ट्रेन आ रहे थे, धीरे धीरे आपको पता चल रहा होगा, कभी कोई सा स्ट्रेन आ गया, कभी फिर से छः महीने बाद, साल भर बाद फिर नया स्ट्रेन आ रहा है, नया सीरोटाइप आ रहा है। तो उसी तरीके से हर इन्फेक्शन, हर बैक्टीरिया के अलग अलग सीरो ग्रुप्स होते हैं। तो इस बीमारी के लगभग तेरह मेन सीरो ग्रुप्स होते हैं जो ये बीमारी करते हैं इस बैक्टीरिया के, इस मेनिंगोकोकल वाले इन्फेक्शन की। और उनमें से भी सिर्फ ये पांच होते हैं, ए, बी, सी, वाई और डब्ल्यू वन थर्टी फाइव, जो कि अधिकतर बीमारियों के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ये पांच सीरो ग्रुप्स होते हैं जो मेनली रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ग्लोबल एपिडेमियोलॉजी की बात करते हैं कि पूरे वर्ल्ड में ये बीमारी कहाँ कहाँ पाई जाती है। सबसे ज़्यादा बीमारी ये सब सहारन अफ्रीका, सब सहारन अफ्रीका वाला बेल्ट है, ये पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा केसेस इस बीमारी के यहीं होते हैं। यहाँ लगभग मोर देन हंड्रेड केसेस पर वन लाख पॉपुलेशन होते हैं और बीमारी बहुत ही हाईली एंडेमिक जोन है और बहुत ही रिकरेंट इसके एपिडेमिक्स होते रहते हैं, आउटब्रेक्स होते रहते हैं। इसके अलावा भी वर्ल्ड में कई जगह है, वेस्टर्न कंट्रीज़ के अंदर भी है, मक्का है जो अपने हज यात्रियों के लिए एक पिलग्रिम है, एक वो माना जाता है, वहाँ पे भी ये बीमारी काफ़ी कॉमन है। और इंडिया के अंदर भी है, और इंडिया के अंदर मेनली एक ग्रुप की वजह से होती है, ठीक है। साउथ अफ्रीका के अंदर A B C Y W one thirty five सब की वजह से होती है, और जबकि जो वेस्टर्न कंट्रीज़ है उनमें बी सी वाई स्ट्रेन की वजह से होती है बीमारी। अब इंडिया में इस बीमारी के बारे में बात करते हैं कि इंडिया में ये बीमारी कितनी कॉमन है। तो इंडिया के अंदर अच्छी बात यह है कि ये एक लो इंसिडेंस है यहाँ पे इस बीमारी की, और इसकी एंडेमिसिटी है वो लो एंडेमिक जोन में मानी जाती है, क्योंकि यहाँ पर लगभग less than two cases पर वन लाख पॉपुलेशन होते हैं। तो ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसके बावजूद भी फ्रिक्वेंट आउटब्रेक्स होते रहते हैं इंडिया के अंदर। बीमारी अगर कही जाए तो ड्राई सीजन्स में ज़्यादा होती है और नॉर्थ इंडिया के अंदर ये बीमारी ज़्यादा होती है।
यहाँ अगर जैसे आंकड़े इसमें बता रहे हैं कि 2006 से लेकर 2014 9 साल के अंदर लगभग पैंतालीस हज़ार से ज़्यादा केसेस रिपोर्ट किए गए हैं। और ये काफ़ी टिप ऑफ द आइसबर्ग है, क्योंकि इंडिया के अंदर यूजुअली जो ये रिपोर्टिंग वाला सिस्टम है बहुत पुअरली डेवलप्ड है, ये तो इसकी वजह से ये प्रॉपर डेटा अवेलेबल नहीं हो पाते। एक और ग्राफ में अपन देखते हैं कि यहाँ पे जो डेटा है ये देखिए आप 2006, 7, 8, 9 तो हर साल केसेस है मेनिंगोकोकल के जो रिपोर्ट किए गए हैं और ये डेथ्स भी रिपोर्ट की गई है, डेथ्स है। आउटब्रेक्स की बात करें तो 2005 से 9 में दिल्ली में आउटब्रेक हुआ था, 2009 के अंदर मेघालय में आउटब्रेक हुआ था, 2008 में मेघालय में और 2009 में त्रिपुरा में आउटब्रेक हुआ था इस बीमारी की वजह से। तो आउटब्रेक्स भी इस बीमारी के यदा कदा होते रहते हैं और हर आउटब्रेक में सीरो ग्रुप ए ही पाया गया था। तो अब हम लोग इसकी मेन जो हमारा आज का जो टॉपिक है कि टीके जो Meningococcal vaccine है इसके बारे में बात करते हैं, क्योंकि सबसे इम्पोर्टेंट यही है। दो तरह की वैक्सीन्स मेनिंगोकोकल बीमारी के लिए अवेलेबल है और इन दोनों की अगर कैटेगरी अपन कहें तो एक होती है पॉलीसैकेराइड वैक्सीन और दूसरी होती है conjugate vaccine. This is conjugate vaccine MCV और ये MPSV। तो ये दो तरह की वैक्सीन है। अब इन दोनों वैक्सीन में क्या फ़र्क है, कौन सी लगाई जानी चाहिए, क्या फ़र्क है, क्या एफिकेसी है, तो ये बहुत टेक्निकल इशू है। लेकिन मोटा मोटा मैं आपको बता दूँ कि पॉलीसैकेराइड वैक्सीन यूजुअली कम इफेक्टिव होती है, इसकी कम जो होती है इम्यूनोजेनिसिटी होती है और इसको दो साल से पहले लगाया नहीं जा सकता, जबकि ये बच्चों जो छः माह से लेके नौ माह से लेके दो साल तक के बच्चों में ये बीमारी ज़्यादा होती है, इसलिए इसकी यूटिलिटी कम हो जाती है। जबकि कॉन्जुगेट वैक्सीन ऐसा नहीं है, कॉन्जुगेट वैक्सीन दो साल से कम भी लगाई जाती है और इसकी इम्यूनोजेनिसिटी ज़्यादा होती है। अब एक एक करके अपन कैटेगरी लेते हैं। पॉलीसैकेराइड वैक्सीन जो होती है Meningococcal इन्फेक्शन के लिए, तो जैसा कि मैंने बताया कि इसकी बहुत ज़्यादा यूटिलिटी है भी नहीं और इंडिया के अंदर ये मार्केटिंग की भी नहीं जाती इस वैक्सीन की। एक वैक्सीन अवेलेबल ज़रूर है बायोमेड फार्मास्यूटिकल्स की, क्वाड्री क्वाड्री मेनिंगो नाम से है वैक्सीन, और ये क्वाड्रावेलेंट होती है, मतलब ए सी वाई और डब्ल्यू वन थर्टी फाइव चारों सीरोटाइप्स के ऊपर इसका इफेक्ट होता है। तो इन चारों के ऊपर है, लेकिन ये दो साल से बाद में ही लगाई जा सकती है, लेकिन ये फ्रीली अवेलेबल नहीं है, बल्कि बिल्कुल भी इसको यूज़ नहीं किया जाता। अब बात करते हैं कॉन्जुगेट वैक्सीन्स की। तो कॉन्जुगेट वैक्सीन के लिए दो इंपॉर्टेंट जो वैक्सीन लाइसेंस्ड है इंडिया के अंदर, एक तो है मेनेक्ट्रा, सनोफी पास्चर की वैक्सीन आती है, और दूसरी मेनवियो ग्लैक्सो की है। तो ये दो बहुत इंपॉर्टेंट वैक्सीन्स है मेनिंगोकोकल इन्फेक्शन के लिए, इन्वेजिव मेनिंगोकोकल डिजीज़ के लिए।
इन वैक्सीन के बारे में बात करने से पहले सबसे पहले तो हम लोग अपन बात करते हैं कि अब ये जो टीके लगाए जाते हैं मेनिंगोकोकल इन्फेक्शन से बचने के लिए या इस बीमारी से बचने के लिए, ये किन बच्चों को लगाया जाना चाहिए इंडिया के अंदर, क्योंकि ये इंडिकेशंस है वर्ल्ड वाइड सब जगह अलग अलग है। जैसे अफ्रीका जैसी जगह है जहाँ बहुत ज़्यादा कॉमन है बीमारी, वहाँ रेगुलरली हर बच्चे को रिकमेंडेड है, गाइडलाइंस के अंदर है। इंडिया के अंदर ऐसा नहीं है और सीडीसी और आईएपी दोनों की रिकमेंडेशन, आईएपी जो है इंडियन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स, तो उसका क्लियर कट है कि the current epidemiology and burden of the meningococcal disease in India do not justify routine use of meningococcal vaccines. ठीक है, Meningococcal vaccines are recommended only for certain high risk conditions and situations. ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दें सभी पेरेंट्स कि मेनिंगोकोकल इन्फेक्शन इंडिया के अंदर सभी बच्चों को रिकमेंड नहीं किया जाता, एक रूटीन वैक्सीनेशन नहीं है। मतलब आपके चार्ट में डेफिनेटली इसका नाम मिलेगा, लेकिन सब बच्चों के लिए आवश्यक नहीं है। अपन ये चार्ट चार्ट की बात करते हैं। ये जो ए सी वी आई पी है, advisory committee on vaccination and immunization practice, जो इंडिया के अंदर बच्चों की वैक्सीन के बारे में गाइडलाइंस बनाती है और ये गाइडलाइंस फिर आईएपी जारी करती है। तो ये आईएपी का ये टाइम टेबल है पूरा, इम्यूनाइजेशन चार्ट है, जो गाइडलाइंस है, लेटेस्ट गाइडलाइंस है। और इसमें भी ये देखिए आप, मेनिंगोकोकल ये लिखा है, मेनिंगोकोकल, और यहाँ दो डोज दी गई है, ठीक है, नाइन मंथ्स और ट्वेल्व मंथ्स। लेकिन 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 यहाँ क्लियर कट लिखा हुआ है कि इस वाले चार्ट में ये जो है for only high risk children vaccines under special circumstances, IAP recommended vaccines, IAP recommended vaccines for high risk children, और इसके अंदर मेनिंगोकोकल वैक्सीन आ रहा। तो मेनिंगोकोकल वैक्सीन सारे बच्चों के लिए ज़रूरी नहीं है। अब किन बच्चों के लिए ज़रूरी है उनकी बात करते हैं। सबसे पहले तो children with certain medical conditions, उन बच्चों के लिए जिनमें कुछ बीमारियां पाई जाती है, जिनमें कुछ बीमारियां होती है, उन बच्चों को लगाया जाना ज़रूरी है। सबसे पहला तो children with terminal complement component deficiencies. अब ये कंपोनेंट क्या होता है? कंपोनेंट एक तरीके के इम्यूनिटी फैक्टर्स होते हैं, फाइटर्स होते हैं, प्रोटेक्टिव प्रोटीन्स होते हैं बॉडी के अंदर जो जर्म से लड़ते हैं। तो अगर इनकी डेफिशिएंसी होती है किन्हीं बच्चों में, तो उनमें ये मेनिंगोकोकल वैक्सीन लगाना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा फंक्शनल और एनाटॉमिक एस्प्लेनिया, एस्प्लेनिया मतलब जिसकी तिल्ली नहीं होती, स्प्लीन बोलते हैं जिसको हिंदी भाषा में तिल्ली बोलते हैं, और ये लेफ्ट साइड में होती है पेट के अंदर। अगर किसी की तिल्ली है नहीं या वो काम नहीं कर रही है तो उन बच्चों को भी मेनिंगोकोकल वैक्सीन टीका लगाया जाता है। एक सिकल सेल नाम की बीमारी होती है, उनमें भी लगाया जाता है।
इसके अलावा ह्यूमन इम्यूनोडेफिशिएंसी वायरस से अगर किसी को हो रखा है, यानी कि एड्स, एचआईवी इन्फेक्शन है, तो उनके लिए भी ये रिकमेंडेड है। और children on drugs that suppresses the immune system, यानी कि वो बच्चे जिनको इम्यून सप्रेसिव ड्रग्स चल रही है उनको ये Meningococcal vaccine लगाया जाना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा laboratory personnel and health care workers, जो हॉस्पिटल में हेल्थ केयर वर्कर्स काम करते हैं, ज़्यादातर उन एरिया में या उन हॉस्पिटल्स में जहाँ इस तरह के केसेस ज़्यादा आते हैं दिमागी बुखार वाले, तो उन सभी हेल्थ केयर वर्कर्स को लगाया जाना ज़रूरी है, क्योंकि उनके उनको क्रॉस इन्फेक्शन होने का बहुत ज़्यादा रिस्क रहता है। अब बात करते हैं इंटरनेशनल ट्रैवलर्स। तो ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट कैटेगरी है जहाँ पर ये मेनिंगोकोकल मेनिंगोकोकल जो टीका है वो लगाया जाना चाहिए। तो किन किन ट्रैवलर्स को लगाया जाना चाहिए? तो सबसे पहले आते हैं students. Students going for study abroad, some institutions have policies requiring vaccination against meningococcal diseases as condition of enrolment. वहाँ पे एनरोलमेंट के लिए ज़रूरी होता है कि उनके मेनिंगोकोकल ये टीका लगा हुआ हो, ये बहुत ज़रूरी होता है। कई यूनिवर्सिटीज़ है, अमेरिकन यूनिवर्सिटीज़ भी है, यूके की भी है। तो एक ख़ास बात ये होती है कि वहाँ पे लगा हुआ भी हो, वो भी लास्ट पाँच साल से पहले का नहीं लगा हुआ हो। तो अब जैसे 19 साल का बच्चा अगर आपके पास आता है, उन्नीस साल का बच्चा जा रहा तो उसका मतलब चौदह से उन्नीस साल के बीच के अंदर ये टीका लगाया हुआ होना चाहिए, डॉक्यूमेंटेड, ठीक है। तो ये फाइव इयर्स का पीरियड है बिफोर एनरोलमेंट। तो एक सबसे जो पहले कैटेगरी इंटरनेशनल ट्रैवलर्स में स्टूडेंट्स, इंटरनेशनल ट्रैवलर्स में जो दूसरी कैटेगरी आती है वो आती है हाजी पिलग्रिम्स। मक्का के अंदर जो भी हाजी पिलग्रिम्स आते हैं उनके लिए मैंडेटरी है ये मेनिंगोकोकल टीका लगा हुआ होना चाहिए, और वो भी तीन साल की पीरियड के अंदर अंदर लगा हुआ होना चाहिए। आजकल गवर्नमेंट के अंदर, गवर्नमेंट ने जो है इनके लिए गवर्नमेंट के अंदर कैंप्स लगते हैं जब भी हाँ ये प्रोग्राम होता है हाजी वाला, हज वाला मक्का जाने के लिए, तो वहाँ पे एक साथ कैंप्स लगते हैं और गवर्नमेंट उनको आई थिंक शायद फ्री ऑफ कॉस्ट ये वैक्सीन लगाती है। तो वो एक इंपॉर्टेंट कैटेगरी है हाजी पिलग्रिम्स, उनको भी लगाना मस्ट है। इसके अलावा जो ट्रैवलर्स की अलग कैटेगरी है, एक और कैटेगरी है वो है अगर कोई भी ट्रैवलर्स, कोई भी बंदा जा रहा है अफ्रीका, अफ्रीका जैसी कंट्रीज़ के अंदर, अफ्रीकन बेल्ट के अंदर, क्योंकि वहाँ मेनिंजाइटिस बहुत ज़्यादा है, तो वहाँ पे भी उन कंट्रीज़ के लिए मैंडेटरी है कि वहाँ पे जो भी ट्रैवलर आएगा उसके मेनिंगोकोकल ये वैक्सीन लगा हुआ हो, ठीक है। आ, वही again quadrivalent vaccine, conjugate vaccine recommended है, उनके लगवा होना चाहिए। और यहाँ पर पाँच साल का पीरियड है कि पाँच साल की पीरियड लास्ट पाँच साल से पहले का नहीं लगा हुआ हो, लेटेस्ट फाइव इयर्स के अंदर अंदर लगा हुआ होना चाहिए।
अब हम लोग टीके को बात करते हैं, जो मेन दो टीके इंडिया में लाइसेंस्ड है मेनिंगोकोकल बीमारी से बचाव के लिए। सबसे पहला तो है ये मिनेक्ट्रा, सैनोफी पास्चर का, ठीक है। ये कॉन्जुगेट वैक्सीन है, जैसा मैंने बताया ना पॉलीसेकेराइड वैक्सीन तो वैसे इंडिया में ज़्यादा है भी नहीं, ये मेनली कॉन्जुगेट वैक्सीन है। क्वाड्रीवेलेंट होता है, यानी कि वही चारों स्ट्रेन पे काम करता है, ठीक है। और इसकी जो एज ग्रुप है नौ माह से लेके पचपन साल तक की उम्र तक लगाया जा सकता है। पॉइंट फाइव एम एल इसकी डोज है और इंट्रामस्कुलर रूट से लगाया जाता है। अब इसकी डोज कितनी होती है, नौ माह से लेके दो साल तक का बच्चा ट्वेंटी थ्री मंथ्स, तो उनके लिए दो डोज रिकमेंड की गई है तीन मंथ्स के, थ्री मंथ्स अपार्ट, तीन माह के गैप से। तो इसीलिए आपने पहले अगर ध्यान दिया हो जो आईएपी का शेड्यूल है, इम्यूनाइजेशन शेड्यूल, उसके अंदर भी नाइन मंथ्स के ऊपर है फर्स्ट डोज और ट्वेल्व मंथ्स के ऊपर है सेकेंड डोज, थ्री मंथ्स के गैप के ऊपर। दो साल से अगर बच्चा ऊपर है और पचपन साल तक की उम्र में सिंगल डोज रिकमेंड की गई है मेनेक्ट्रा वैक्सीन की। कॉस्ट, ये थोड़ा महंगा टीका है, लगभग पाँच हज़ार रुपये के आसपास, इक्यावन सौ रुपये के आसपास ये टीका अवेलेबल है मार्केट में। दूसरा जो है मेनवियो वैक्सीन ग्लैक्सो का, ठीक है, ये भी अवेलेबल है रेडीली। ये भी कॉन्जुगेट वैक्सीन है, क्वाड्रीवेलेंट होता है, चारों स्ट्रेन पे काम करता है। इसकी सिंगल डोज दी जाती है पॉइंट फाइव एम एल, ठीक है। वो मेनेक्ट्रा की डबल डोज, ड्यूअल डोज दी जाती थी, दो डोज रिकमेंडेड है, जबकि इसकी सिंगल डोज दी जाती है। इसको दो साल से नीचे नहीं दे सकते, दो साल से लेकर पचपन साल तक की उम्र तक के लिए ये रिकमेंडेड है और सिंगल डोज है। ये देखिए, ये मेनवियो इंजेक्शन है, one dose point five M L और ये ग्लैक्सो कंपनी का है। Quadri meningo vaccine Biomed pharmaceuticals की, जो मैं मैंने बताया ना आपको कि पॉलीसेकेराइड वैक्सीन है, एक अवेलेबल है, इसकी मार्केटिंग नहीं की जाती लेकिन still it is available in India, quadri meningo vaccine. और ये एक मोनोवेलेंट वैक्सीन अलग से एक और अवेलेबल है इंडिया के अंदर, हालांकि ये इंडियंस के लिए नहीं है, ये बहुत अच्छी बात है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने इसको बनाया है और यह बनाया है साउथ अफ्रीका के लिए। तो वहाँ पे अफ्रीका में इसकी कैंपेनिंग, अफ्रीका में जो कैंपेन्स होते हैं मेनिंगोकोकल इन्फेक्शन के अगेंस्ट में, वहाँ ये वैक्सीन काम में लिया जाता है। और P S A T T नाम का है इसका नाम, जो है ना मैन अफ्रिक अफ्रीवैक, मैन अफ्रीवैक, इसका जो नाम ही है अफ्री, तो मैन अफ्रीवैक है। लेकिन ये मोनोवेलेंट होता है और ये आ, केवल ए, सिर्फ ए जो होता है ना उसके अगेंस्ट काम करता है। चार स्ट्रेन थी A C Y W one thirty five, लेकिन सिर्फ ए स्ट्रेन पे काम करता है, इसीलिए इसको मोनोवेलेंट कहते हैं।
एक बात ये और है, क्योंकि जैसा कि सबकी रिकमेंडेशन में था, ट्रैवलर्स में भी था कि अगर आपको पाँच साल से ज़्यादा हो गए तो फिर आ, ये एप्लीकेबल नहीं होता, तो आपको पाँच साल के पीरियड के अंदर अंदर आपको ये लगा हुआ होना चाहिए। अगर पंद्रह साल से ऊपर हो गया है और पंद्रह से पचपन साल की उम्र में है और अगर कोई हाई रिस्क कैटेगरी के अंदर है या एंडेमिक जोन में है तो वहाँ पे पाँच साल के बाद चार से छः, मतलब लगभग पाँच साल के बाद इसकी बूस्टर डोज लगाया जाना ज़रूरी है। इस मतलब ये कुल मिला के इसका जो इफ़ेक्ट है इन टीकों का वो फाइव इयर्स तक ही है, जो भी अभी तक स्टडीज़ में आया गया है। पाँच साल से इसकी फिर एफिकेसी कम हो जाती है, इसलिए पाँच साल के बाद बूस्टर रिकमेंडेड है, लेकिन पंद्रह से पचपन साल की उम्र के बीच में। साइड इफ़ेक्ट्स, अब बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट्स की। तो ये बहुत ही सेफ टीका है, सुरक्षित टीके दोनों तरह के जो है मेनेक्ट्रा और मेनव्यू, कोई मेजर साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है, बहुत माइनर साइड इफ़ेक्ट्स हैं और आराम से दिए जा सकते हैं किसी भी तरह के। वही साइड इफ़ेक्ट्स है जो बाकी सब टीकों में होता है। एक particular side effects Guillain Barre syndrome है, जिन बच्चों को पहले हो चुका होता है उनमें अगर ये टीका लगाए तो उनमें इसके रिकरेंस की संभावना बढ़ जाती है। इसलिए इस बीमारी से अगर किसी बच्चे को बीमारी है तो उनको ये टीका अवॉइड करना चाहिए। तो इस तरह से आज ये मेनिंगोकोकल बीमारी के बारे में आपको बताया, मेनिंगोकोकल टीकों के बारे में। देखिए, फर्स्ट स्लाइड भी मेरी यही थी इंपॉर्टेंट कि नो योर वैक्सीन बहुत ज़रूरी है। आपको टीकों के बारे में, टीकों के बारे में आपके पास आपको सारी जानकारी होनी चाहिए ताकि आप अपने पीडियाट्रिशियन के पास जाके खुद सवाल पूछ सके और ख़ुद उनको बता सके कि ये टीका क्या मैं लगा सकता हूँ, क्या लगाना चाहिए। हालांकि आपको डेफिनेटली डॉक्टर की बात, ये डॉक्टर की कंसल्ट है, जो भी डॉक्टर कहता है वो बात माननी है। स्टिल कई बार कुछ चीज़ें बिजी शेड्यूल में डॉक्टर भूल जाते हैं, तो आप उनको ये रिमाइंड कर सकते हैं कि क्या मैं ये टीका लगा सकता हूँ, क्या मुझे लगाया जाना चाहिए। तो इसलिए ये जो लगातार मैं वैक्सीन के बारे में आपको वीडियो बना रहा हूँ, उसका उद्देश्य भी ये है कि पेरेंट्स ज़्यादा से ज़्यादा इन टीकों के बारे में जानें। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में हमें ज़रूर बताएं और अगली बार फिर किसी नए टीके के साथ मैं लेकर आऊँगा। जब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.